Hello guys, myself Mithilesh Kumar, founder of Education Ji online education portal. Uttar Pradesh का, यूपी का जो MBBS का यूजी के लिए counselling चल रहा है उसका सेकेंड राउंड का शेड्यूल अनाउंस हो गया है। हाँ, लेकिन यहाँ पे आप रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। आप जो चॉइस फिलिंग और जो अलॉटमेंट का डेट है वो ऑल इंडिया के डेट के बाद आएगा। हाँ, ये जब ऑल इंडिया ने अनाउंस कर दिया है उसके अकॉर्डिंग ही नया शेड्यूल रिलीज किया गया है। तो हम लोग इस वीडियो में देखेंगे कि क्या चांसेस बन सकते हैं आपके एडमिशन के लिए, सेकेंड राउंड में कौन-कौन एलिजिबल है रजिस्ट्रेशन करने के लिए, एडमिशन लेने के लिए, और वैसे बच्चे जिनका एडमिशन नहीं मिला है फर्स्ट राउंड में उसका क्या हो सकता है। हम लोग इस वीडियो में पूरा चर्चा सेकेंड राउंड के बारे में करेंगे। सबसे पहले हम लोग देख लेंगे शेड्यूल यहाँ पे। हाँ, अगर शेड्यूल बात करें तो जो रजिस्ट्रेशन है वो सेवनटीन्थ सत्रह फरवरी से स्टार्ट हो जाएगा 11 ए एम से, आप देख सकते हो वहाँ, और ट्वेंटी फर्स्ट फरवरी तक, यस, इतने तारीख तक रजिस्ट्रेशन चलेगा। और डेट ऑफ डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन आपको पता होना चाहिए कि यूपी में जब आपका एडमिशन होगा तो आपको फिजिकली जाके डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन नोडल सेंटर पे जाके करना पड़ेगा। वो सेंटर जब रजिस्ट्रेशन के टाइम आप सेलेक्ट करोगे उसमें आपको दिख जाएगा। हाँ, या आप हमारे एक्सपर्ट से भी बात करके पूछ सकते हो कि नोडल सेंटर कहाँ नज़दीक पड़ेगा। नोडल सेंटर जाना है 18 फरवरी से 22 फरवरी तक, 22 फरवरी तक डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करा सकते हैं। अगर बात कर ले डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन का तो रजिस्ट्रेशन के नेक्स्ट डे जाके आप करा सकते हैं। रजिस्ट्रेशन कर लिया और उसके नेक्स्ट डे चले जाना है। अगर आपका रह जाता है तो लास्ट डे ट्वेंटी सेकेंड फरवरी को आपका वेरिफिकेशन हो जाएगा। हाँ, डिक्लेरेशन ऑफ मेरिट लिस्ट से ट्वेंटी सेकेंड फरवरी को मेरिट लिस्ट प्रिपेयर हो जाएगा। यही देख सकते हो आप, जो चॉइस फिलिंग एंड लॉकिंग का है वो 4 मार्च से है। हमने पहले भी वीडियो में बता रखा है कि अब जो अलॉटमेंट होगा सेकेंड राउंड किसी का तो ऑल इंडिया के बाद ही आएगा। तो 4 से लेकर सेवेंथ मार्च तक आपको चॉइस लॉकिंग करना है। इंपॉर्टेंट बात यहाँ पे एक और है कि जब चॉइस फिलिंग करे तो लॉक आपको ज़रूर करना है, तभी counselling में वो आगे आपका चॉइस लॉक होगा, कंसीडर किया जाएगा। लॉक नहीं करेंगे तो वो कंसीडर नहीं किया जाएगा। हाँ, और रिजल्ट है 8 या 9 मार्च को आ जाएगा। रिपोर्टिंग आप देख सकते हो 9 से लेके आप 14, 14 मार्च तक रिपोर्टिंग कर सकते हैं। ये हो गया शेड्यूल। उसके बाद हम लोग देखेंगे कि कितना अमाउंट का सिक्योरिटी का डिमांड ड्राफ्ट बनाना है। यस, पहले से भी पता है लोगों को, 30,000 आपको गवर्नमेंट सीट के लिए, MBBS प्राइवेट के लिए 2 लाख रुपया का डिमांड ड्राफ्ट बनाना है और बीडीएस प्राइवेट के लिए 1 लाख रुपया का। Director general medical education and training UP Lucknow, payable at Lucknow, इस नाम से नोडल सेंटर के नाम पे जाके रिपोर्टिंग आपको करना है और सारे ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स लेके जाने हैं आपको। हाँ, अब हम लोग कुछ कंडीशन देखेंगे, कंडीशंस देखेंगे कि क्या होगा इसमें। देखो कौन-कौन पार्टिसिपेट कर सकता है। जो पहली बार रजिस्ट्रेशन कराना चाहते हैं, न्यू रजिस्ट्रेशन, वो भी स्टूडेंट कर सकते हैं। 2000 रुपये आपको रजिस्ट्रेशन का पेमेंट जमा करना होगा।
जो रजिस्टर्ड स्टूडेंट जो ऑलरेडी किए हुए हैं उनको रजिस्ट्रेशन फिर से करने की ज़रूरत नहीं है। रजिस्ट्रेशन किया हुआ राउंड वन और राउंड टू दोनों को मिला के मेरिट लिस्ट प्रिपेयर होगा, उसके बाद आपका एडमिशन का counselling स्टार्ट होगा। हाँ, और यहाँ पे आपको मैंने बता दिया कि डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए आपको लेके जाना है, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करा के डिमांड ड्राफ्ट जमा करके आना है, उन्हीं का करा सकते हैं रजिस्ट्रेशन। वैसे स्टूडेंट जो ऑलरेडी रजिस्टर्ड कर रखे हैं और वो सिर्फ डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन नहीं कराया है तो अब वो शेड्यूल के अकॉर्डिंग जाके करा सकते हैं। हाँ, अपना अमाउंट भी सिक्योरिटी जाके जमा कर सकते हैं। यहाँ एक और इम्पोर्टेंट बात ऐसा आया हुआ है कि जो स्टूडेंट को फर्स्ट राउंड में अलॉटमेंट आया था और उनका एडमिशन उन्होंने नहीं लिया, वो सीट कैंसिल हो गया, तो वो भी स्टूडेंट अब एलिजिबल है। दो लाख रुपया तो उनका चला गया, लेकिन फिर से दो लाख रुपया जमा करके ये सिक्योरिटी जमा करके counselling में पार्टिसिपेट कर सकते हैं। ये बहुत अच्छी बात है, यहाँ पे ध्यान जरूर देना। जिनका राउंड वन में एडमिशन मिला है और वो पसंद नहीं आया और उन्होंने नहीं लिया एडमिशन, तो आप फिर से चॉइस फिल करके फिर से आप सारा काम करा सकते हैं। और वैसे स्टूडेंट सारे एलिजिबल है, जिनको फर्स्ट राउंड में एडमिशन नहीं मिला है वो सेकेंड राउंड में एलिजिबल है, यहाँ पे देख सकते हो आपको। और counselling में जो है वो वैसे स्टूडेंट जिनका राउंड वन में अलॉटमेंट आ चुका है और वो एडमिशन उसमें ले चुके हैं, अपग्रेड डाल रखे हैं, तो वो क्या करेंगे, जो नया चॉइसेस फिल कर सकते हैं। अगर पसंद नहीं है तो नया कर सकते हैं, और जो पसंद है, जो आपने ऑलरेडी फिल कर रखा है, उससे भी वो काम चल जाएगा। हाँ, ये यहाँ पे पॉइंट मेंशन है, देख सकते हो आप। और अगर जो राउंड वन में सीट जो मिला है और राउंड टू में अपग्रेड हो जाता है आपको, तो पहले वाला सीट पूरा खत्म हो जाएगा और जो आपने हॉस्टल चार्ज जमा किया होगा कॉलेजेस में उसे आपको खुद से ही जाके मांगना पड़ेगा। हाँ, आपको एडमिशन डायरेक्ट नया वाला कॉलेज में हो जाएगा जो अलॉटमेंट मिलेगा, आप पेमेंट उनसे मांग सकते हो। वैसे स्टूडेंट जो राउंड वन में एडमिशन ले चुके हैं कॉलेज में, तो राउंड टू में उनको कुछ करने की ज़रूरत नहीं है, वो कुछ भी नहीं करेंगे, उनका एडमिशन कंफर्म हो चुका है। हाँ, अब हम ये देख लेते हैं कि आपने जो दो लाख रुपया जमा किया है राउंड वन में स्टूडेंट और उनको एडमिशन नहीं लेना है यूपी में, तो उनका पैसा जो दो लाख रुपया का है वो कैसे मिलेगा। देखो, आपको राउंड टू में कोई भी चॉइसेस फिल नहीं करने हैं, कोई भी चॉइसेस फिल नहीं करने हैं, और उसके बाद आपको एक डेट आएगा राउंड टू के बाद, उसके बाद उसमें डिटेल फिल करोगे ऑनलाइन में, और नोडल सेंटर जहां आपने डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन कराया था, जो दो लाख रुपए का डिमांड ड्राफ्ट जमा किया था, वहीं से जाके वो डिमांड ड्राफ्ट को वापस ले आना है उस शेड्यूल के अकॉर्डिंग। पॉइंट क्लियर है? तो आपको जाना पड़ेगा फिजिकली डिमांड ड्राफ्ट को लाने के लिए। अभी तक का नोटिफिकेशन यही है, अगर कुछ चेंजेज आता है, जैसे कोविड का सिचुएशन है, अगर कुछ चेंजेज आता है तो मैं आपको अपडेट कर दूंगा। हाँ, अब हम लोग ये बात कर लेंगे कि अब हम लोग ये बात कर लेंगे कि कट ऑफ क्या हो सकता है सर राउंड टू में। देखो, अगर देखा जाए तो जो फर्स्ट राउंड का अलॉटमेंट आया है वो बहुत ज़्यादा कट ऑफ इंक्रीज किया है, तो अभी जो कुछ स्टूडेंट ऐसे भी हैं जिन्होंने यूपी का रजिस्ट्रेशन तो किया हुआ था लेकिन वो 2 लाख रुपया डिमांड ड्राफ्ट जमा नहीं किया था, अब वैसे भी स्टूडेंट करेंगे और कुछ स्टूडेंट वैसे भी करेंगे जो नए हैं, जो नहीं किया है, तो फिर ज़्यादा कट ऑफ डिक्रीज होने के चांसेस नहीं है। थोड़े से अगर बाउंड्री लाइन पे है तो आप आशा रखें कि उस कॉलेज में एडमिशन मिल जाएगा, अदरवाइज आप, मैं ऑलरेडी सजेशन दे रखा हूं कि आपके पास अदर ऑप्शन आया है, जैसे कि राजस्थान, वेस्ट बंगाल, बिहार, कर्नाटका, ये सभी, तमिलनाडु, ये सभी, तेलंगाना, ये सभी स्टेट में आप फोकस करें एडमिशन के लिए। ऐसा ना हो कि लास्ट समय में आप रह जाएं और फिर यूपी के आशा में। हाँ, अगर कट ऑफ डिक्रीज होगा तो सिर्फ मुस्लिम माइनॉरिटी कॉलेजेस के ही होंगे, क्योंकि उसके फीस ही बहुत ज़्यादा है, फीस बहुत ज़्यादा है, जैसे 17 लाख, 18 लाख, 20 लाख, इस तरह के पर ईयर ट्यूशन फीस है। तो लगभग अगर आपका टोटल बजट 1 करोड़ के रेंज में होगा तो आपको कॉलेज यूपी में मिल सकता है मुस्लिम माइनॉरिटी कॉलेज, अगर स्कोर भी कम है तो। तो ये ध्यान रखना है चॉइस फिल करने से पहले कि फी स्ट्रक्चर क्या है। कुछ स्टूडेंट ऐसे भी होते हैं सिर्फ कॉलेज चॉइस फिल कर देते हैं, जब बाद में पता चलता है उनको कि 1 करोड़ का बजट है तो वो नहीं ले पाते हैं एडमिशन और उनका 2 लाख रुपया खत्म हो जाता है। तो ध्यान से जो पसंद है, जिसमें एडमिशन लेना है उसी को चॉइस फिल करे, जो फालतू है जिसमें नहीं लेना है तो उसको नहीं फिल करे, अदरवाइज 2 लाख रुपया चला जाएगा। हाँ, और कटअप बहुत डिक्रीज करने के चांसेस नहीं है। आप उस तरह से प्रिपरेशन आपको करके चले कि बाउंड्री लाइन पे हैं तो एडमिशन के चांसेस बन सकते हैं। हाँ, आप हमारे एक्सपर्ट से भी बात कर सकते हैं कि क्या-क्या आपको ऑप्शन हो सकता है एडमिशन के लिए, यूपी में भी कौन कॉलेजेस में चांस बन सकते हैं। अभी सीट मैट्रिक्स वैकेंसी का रिलीज नहीं किया गया है, जैसे ही आएगा हम लोग फाइनल आपको एक्सपेक्टेड कटअप भी पूरे डिटेल में बता देंगे। अभी तो बस इतना ही है कि ज़्यादा डिक्रीमेंट नहीं होगा, इंक्रीमेंट तो एटलीस्ट नहीं होगा। जैसे हमेशा 2020 में 19 में क्या होता है, राउंड 2 में इंक्रीज बहुत कर जाता है कट ऑफ, नहीं ऑलरेडी राउंड 1 में इंक्रीज कर चुका है। आप बातों को समझ रहे हो। तो ये सारे आपके क्वेश्चंस के जवाब भी थे। अगर आपको फिर भी कोई डाउट रह जाता है तो आप हमारे एक्सपर्ट से ज़रूर बात करें, हम लोग हेल्प करेंगे आपको एडमिशन पूरे counselling सपोर्ट में। क्लियर है? होप सो कि वीडियोज अच्छे लग रहे हैं। मिलते हैं अगले वीडियो में। Bye, take care, see you again.